मेरा 40-60 का एक रूफ है, मैं उस पर मुबाइल टावर लगाना चाहता हूँ Greetings, यह हमारी वेबसाइट है, geotowergroup.com, यहाँ पर आप अपलाए करिये मैंने बोला कर दिया, status check करिये, you are eligible मैंने का अरे वहाँ क्या बात है, sir payment क्या रहेगा 15,000 हर महीने rent, 15 साल का agreement और उसके साथ 15,00,000 का security deposit भी advance में मैंने का, अरे मेरे पापा के नाम पे plot है, लेकिन वो चल जाएगा क्या कोई problem तो नहीं होगी, उसने बोला, नहीं नहीं कोई problem नहीं है आप पापा से sign करवा देना, आपको अब क्या करना है, आपको जो processing fees है वो फटाफट से pay करनी है, और उसके बाद आपका आगे का काम शुरू हो जाएगा मैंने पूछ लिया भई, आपका नाम क्या है, और आप फटाफट काम करा दो इतना बढ़िया payment है और 15 लाग advance security आप काम करा दो प्रदीप, कितने टाइम में processing fees पे करोगे, जैसे ही पे होगा मैं आपके file आगे process कर दूँगा, और हमारे team का जो बंदा है वो आपके address के लिए भी निकल जाएगा आप bank details डो, GST कटे रहा है, मेरे पास GST नहीं है, आपको call नहीं लग रहा, मैंने call करने के भी कोशिश करी अरे वार उसका नाम भी प्रदीप है, मैंने का मेरे पापा का भी नाम प्रदीप है और document क्या चाहिए, WhatsApp करो या mail कर दो इसने बोला कि आप यहाँ पर अपना status चैक करो, यह invoice option रहेगा, यहीं पर आपको bank detail मिल जाएगी और receipt यहाँ पर pay करके इनको receipt भेजो, GST नहीं कटेगा तो मैंने का भाया, bank detail नहीं दिख रही है, तो इसने bank detail की photo भी भेज दी आप देखे का यहाँ पर, यह PTM Payment Bank का link इनों ने, IFSE code और यह दिया है, ठीक है मैंने बोल दिया कि लीजिए, 5900 मैंने पेमेंट कर दिया है, बोल रहा है कि स्क्रीन बेजो मैंने बोल दिया है, पेमेंट हो गया है, अब आपको क्या चाहिए, स्क्रीन करिए, चेक करके बताईए, अपने accounts department में चेक करिए, इत्ती बड़ी company जीओ, यहाँ पे accounts department होगा उना payment नहीं आया तो मैंने कहा कि देखे payment वापिस आ गया मेरे पास 5900 रूपीज ये error आ रहा है आप अपना दूसरा bank detail दो तो इसने अपनी access bank की details भी दे दी ये उसकी access bank की details है नमशकार दोस्तों Labor Law Advisor Channel के एक और बहुत important episode में आपका स्वागत है और जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारा उद्देश्य ही है इस channel पे इस देश की जनता को जागरुख जनता बनाना हमने कुछी दिन पहले data entry job के fraud पर एक detailed video बनाया था उसके नीचे में पस धेरो comments आये वो आये mobile tower fraud के उपर और जैसा कि अभी आपने मेरा whatsapp conversation सुना ये mobile tower fraud को मैंने खुद अपलाय किया एक mobile tower लगाने के लिए तो आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ complete detail mobile tower fraud के बारे में और ये fraud इतना बड़ा है कि इसके उपर एक पूरा Wikipedia का page भी है इसे mass marketing fraud बोला जाता है क्योंकि इसे mass media के जो communication के जो channels है जैसे mobile, SMS उनको use करते वे लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है तो दोस्तों आज के इस episode में हम तीन चीज़े cover करेंगे नमबर वन पूरा process समझेंगे इनका modus operandi समझेंगे कि ये जो fraudsters नहीं ये ठग है ये किस तरीके से भोले भाले लोगों को बेवकूफ बनाता है second हम जानेंगे कि एक बार हम जब समझदार हो गए है समझ गए है कि कुछ गलत हो रहा है इनको detect कैसे करें report कैसे करें और इनसे बदला कैसे लें और तीसरी चीज़ हम जानेंगे कि किया genuine में आप mobile tower के लिए apply कर सकते हो और कर सकते हो तो कैसे कर सकते हो तो दोस्तो मेरा नाम है रिशब जैन आप देख रहे लेबर लो advisor और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें आप हमारे चैनल को subscribe करके bell icon दरूर दबा दीजे ताकि ऐसा कोई भी important update हमारे इस देश की जागरुक जनता से miss न हो जाए तो जो mobile tower का fraud है इतने mass level पे हो रहा है in fact आप अगर google पर search करेंगे mobile tower mobile tower installation इस तरीके के keywords तो आपको ठेरो ads और लगबक सारी ही fake websites वहाँ पर नजर आएगी तो दोस्तो आई ये step by step समझते हैं कि किस तरीके से ये शातिर लोग इस देश की जनता को बेवकूफ बना रहे हैं तो सबसे पहले इनका step रहता है लोगों को अपने चंगुन में फसाना इसके लिए तीन तरीके commonly use करते हैं सबसे पहला यूज करते हैं न्यूस पेपर में classified ads सेकेंड ये यूज करते हैं वेरियस websites पर display ads और थर्ड और जो इनका सबसे powerful तरीका रहता है वो रहता है Google ads जी हाँ अगर आप Google पर search करेंगे तो इनके धेरो ads दिख जाएंगे ये आगे क्यों छोटा सा ad का symbol रहता है ये ही ad है आप सोचेंगे कि mobile tower लगाने के लिए कोई बंदा आगे से ad क्यों देगा Google पर फिल्कुल आप समझदार हैं आप ये ऐसा सोच भी सकते हैं लेकिन अक्सर लोग सेकडों, हजारों, लाखों की तादाद में इससे बेवकूफ बन रहे हैं ये जो लोग है इसके बाद ये use करते हैं fake company के name और वो name भी ऐसे होते हैं जो हमारे देश के registered telecom service providers है या टीएसपी है या registered infrastructure service providers है ISPs उनके नाम का use करते हैं फर एक्जामपल आप जानते है Jio Communication एक official company है Reliance Jio की और आप देखेंगे कि Jio के नाम से मिलते जुलते ये एक, दो, तीन fake websites आपको दिख जाएंगे ये सो सिर्फ ती मैंने example दिये हैं Jio से नाम से जुड़े वेई आपको सेकडों website जो 100% fake है Mobile Tower लगाने के ओनलाइन मिलेंगे ठीक इसी तरीके से आपको AATL के, Vodafone के, आइडिया के हर नाम से मिलते जुलते सेकडों website आउनलाइन मिल जाएंगे जो सारे के सारे fake है वैसे एक बार की देखने में तो ये website सारी ही आपको genuine लगेगी इनमें आपको अपने clients के number दिख जाएंगे photo gallery दिख जाएगी testimonials दिख जाएगा, list of documents दिख जाएगा बहुत सारी चीज़े दिख जाएगी जिनसे लगेगा कि अरे ये बिलकुल genuine website है जीयो की या Vodafone की या फिर किसी genuine service provider company की जो mobile towers लगाती है जब हम ये professional websites देखते हैं तो फिर उसके बाद कोई भी व्यक्ती अगर इनका form भरता है या फिर दिए गए number पर whatsapp या email के थूँ contact करता है तो एक बार इनका process शुरू हो जाता है उसके बाद ये एक set script पर काम करते हैं उस script में office workers भी होंगे officials भी होंगे government officials भी होंगे telecom service provider भी होंगे survey करने वाले लोग भी होंगे यहां तक की advocates और legal department भी होगा जो पूरा के पूरा काम कर रहा होगा और अगले व्यक्ती को ये पता भी नहीं चलेगा कि ये जो mobile पर इतने सारे अलग-अलग लोग काम कर रहे हैं शायद ये एक ही कमरे में एक ही call center में बैठे अलग-अलग लोग है या फिर एक ही व्यक्ती आवाज बदल-बदल के बात कर रहा है और overall आपको बेवकूफ बनाया जा रहा है in most case से ये जो frauds है ये victim को ये बोलते है कि हम आपके property पर एक survey के लिए engineer भेजेंगे या survey man भेजेंगे उससे पहले आपको हमारा payment कर देना है ये payment आपसे processing fees के form में security deposit के form में government fees के form में NOC clearance करवाने के form में या फिर GST के form में मांग सकते हैं in fact जो भी victim है उनको ज़्यादा lucky यानि भाग्यशाली feel कराने के लिए ये ऐसा भी करते हैं कि आपको कुछ दिनों बाद phone करेंगे कि आपने जो property अपना address डाला था हमने उसकी satellite से या frequency के थूँ testing करके देखी है और आपकी जगे एकदम उप्यूक्त है एकदम सही है mobile tower लगाने के लिए congratulations कुछ rare cases में तो ये इतने हद तक आगे चले जाते हैं कि किसी व्यक्ती को भी भेज देता है survey करने के लिए with all the tools and equipment ताकि completely genuine लगे कि हाँ भई अब तो आदमी भी आ गया उनका survey भी करके चला गया आप तो ये case बिलकुल genuine है अपने आपको और भी legitimate दिखाने के लिए धेड सारे papers भी भेजते हैं for example agreement, NOC, insurance के paper TRIKA certificate, DOT के certificate, transportation के paper overall पूरे चीजों का theme ये रहता है कि हम सारा आपका paperwork कर रहे हैं आपकी filing कर रहे हैं as soon as आपने अपनी advance fees अपनी processing fees या NOC के लिए जो fees है या tax है वो pay कर दिया आपका tower का process शुरू हो जाएगा in fact ये डराते भी हैं कि आपके time जल्दी जल्दी खतम हो रहा है या हम किसी दूसरे application पर काम करने लग जाएंगे आप हमारा payment जो है वो तुरंट जमा करा दीजिए जैसे ही victim इन बातों में आकर payment जमा कराता है तुरंट ये सारे number बंद हो जाते है email पर reply देना बंद हो जाता है ये जो पैसा उन्होंने bank में दिया था तुरंट bank से जो frauds है वो निकाल लेते हैं और ये व्यक्ति ठगा सा रह जाता है और इसके बाद इसकी मदद ना police करती है न government करती है कोई भी नहीं करता है तो ये overall उनका modus apparently है तो ये इतना बड़ा fraud चल रहा है आईए अब समझते हैं कि इस fraud को detect कैसे किया जाए इन frauds को पकड़ा कैसे जाए इनकी complaint कैसे की जाए और इनसे बदला कैसे लिया जाए हो सकता है आज तक आपके साथ ये fraud नहीं हुआ हो लेकिन आपकी इस देश के जागरुक जनता के रूप में ये जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे fraud से हमारे देश के भोले-भाले जनता को बचाया जाए तो ये जो mobile tower का fraud है इतने बड़े level पे हो रहा है कि Department of Telecommunication ने एक official memo जारी करके लोगों को चेताया भी है कि हम लोग आपको चेताब नहीं दे रहा है कि ये जो सारे केसे चल रहा है completely fraud है और आपको क्या करना है तो उन्होंने बोला है कि DOT किसी से भी directly or indirectly ऐसे NOC certificate नहीं मांगता है second और जो सबसे important point है कुछ 500 infrastructure providers है और कुछ 50-60 telecom service providers है यही लोग इस देश में telecommunication के जो towers है वो लगा सकते हैं इनकी list भी DOT की website पर दी गई है और हम नीचे description में भी link दे रहे है तो कोई भी व्यक्ति अगर आपको mobile tower के लिए अप्रोच करें तो first of all वो fraud ही होगा यह मान के चलिए और फिर भी अगर आपको double test करना है तो नीचे दिये गए link पर सबसे पहने तो यह confirm करने कि उस list में उस व्यक्ति का उस firm का नाम है कि नहीं इसके बाद DOT अपने official memo में कहता है कि कोई भी company या TSP या infrastructure service provider अगर आप से advance में fees की demand कर रहा है तो तो extra cautious हो जाएए और बिलकुल ध्यान रखिए कि उसके fraud होने की chances बहुत ज़्यादा है और मान दीजे आप किसी इस तरह के fraud के victim है या फिर आपके साथ ऐसा fraud करने की कोशिश की जा रही है या इन general आप लोगों को बचाना चाता है इस fraud से तो आप अपने local police station में complain कर सकते है और नहीं कर पा रहे हैं तो आप local telecommunication के office term वहाँ पर जाकर भी इसकी complain कर सकते है जिनके address की details भी DOT की website पर available है तो दोस्ता अब हम बात करते हैं कि mobile tower पर क्या genuinely apply किया जा सकता है कि आपने घर पर mobile tower लगा सकते हैं इतना अच्छा proposal लगता है कि घर के उपर जो छट खाली पड़ी है या कोई plot खाली पड़ा है वहाँ पर tower लगा दीजिए और वहाँ पर 15 से 20 साल का contract भी है fixed income होती रहेगी कोई दिक्कत नहीं है कोई जंजट नहीं है तो यही एक बहुत बड़ा कारण है कि इतने सारे लोग ऐसे भुलावों में ऐसे जहांसों में पड़ जाते हैं मैंने अपने एक दोस्स से बात करी जिन्होंने अपने घर के पास में ही अपने plot पर एक mobile tower लगा रखाया उनसे बातचीर से मुझे कुछ ये बिंदू बता चले नमबर वन 99% cases में ये companies की जगे location pinpoint तक fix रहती है जहां पर ये mobile tower लगाना चाहते है in fact इस देश में इतना ज़्यादा penetration है towers का हर जगे तो ये company इतनी cost लगा कर mobile tower लगाएगी नहीं जहां पर demand है और उनका network नहीं है ऐसी जगे पहले company identify करती है और उसके बाद वहाँ पर ही tower लगाया जाता है अगर आपके area में मान लीजे Gio का या Airtel का network आ रहा है तो anyways आपके घर के आसपास वो tower नहीं लगाएंगे और आपके कितने भी apply करने से tower नहीं लगाएंगे तो उसने मुझे यही बताया कि उनके घर पे खुद से ये लोग आये थे उनके plot वगरा देखकर और उन्होंने बोला कि हम ये इस area में tower लगाना चाहते किया आप interested है number second जब बात की जाती है इसमें इसकी rental की तो rental इसमें इतना बढ़ा चड़ा कर बताया जाता है 80,000, 90,000 लाख रुपे पर मन्त इतना ज़्यादा rental होता नहीं है ये rental rural आलाकों में 5-7,000 रुपे से शुरू होकर जो शेहरी आलाके हैं जो second tier, tier 2 cities है वहाँ पर 15-20,000 और मान लीजे कोई tier 1 city और बहुत ही densely populated area है Delhi है, metros है वहाँ पर ये 30, 40, 45, 50,000 तक हो सकता है उससे ज्यादा नहीं ये जो लाग, डेड, लाग रुपे की बात करते हैं सारे के सारे fake हैं irrespective आपकी जगे वो आपको 15-20,000 भी offer करते हैं तो वो भी fake है rural में तो बहुत कम rent में भी इनको ये towers मिल जाते हैं अब अगर दोस्तों आप पुलिस के जंजट में नहीं पढ़ना चाहते हैं और इन tower companies से बदला लेना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं दो चीज़ें आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं तुरन दो मिनट पर अपने mobile से simple काम है आप Google पर सर्च करिए mobile tower installation आपको वहाँ पर धेर सारे ads दिख जाएंगे और ये genuinely मान लीजे के जो भी mobile tower के नाम पर आड आरे हो सारे के सारी fake companies है आप और कुछ नहीं कर सकते हैं तो सिरफ उन ads पर click कर दीजे आप जितने इन ads पर click करेंगे उतना ही इन frauds का पैसा कटेगा और Google के पास ad revenue के form में चला जाएगा अगर दिन के लाख लोग click करेंगे तो लाख into मान लीजे 5 रुपे click rate है तो 5 लाख रुपे इन companies के लग जाएंगे अगर आप इस से थोड़ा आगे step में करना चाहते है तो इन पर click करने के बाद आप apply भी कर दीजे और जब यह आप WhatsApp पर आपको भेजे कि हाँ आप select हो गए है mobile tower apply करने के लिए mobile tower लगाने के लिए आपको ऐस advance fees देनी है तो इनको humor करिए इनका time खराब करिए और यह सब भी अगर आपको लगता है कि आपके लिए ज्यादा है तो कुछ भी मत करिए यह वीडियो आपने पूरा देखा है इस वीडियो को share जरूर कर दीजे अपनी social media पर ऐसे लोगों के साथ जो शायद इस fraud का शिकार हो सकते हैं तो दोस्तों अपनी financial health है उसको improve करने के लिए ज़्यादा तर लोग इसकुछ इस तरह के frauds में फज जाते हैं मेरा ऐसा सुझाव है कि आप अगर अपनी financial health improve करना चाहते हैं तो उसके लिए दो ही तरीके हैं save करिए और invest करिए अगर आप saving कर रहे हैं अपने saving banks account में तो उससे बहतर है कि आप कोई ना कोई mutual fund app के थ्रू investment और saving करिए इसके लिए कुवेरा एक अच्छी app है जिसको मैं personally use करता हूँ और उसमें अपना सारा भी जो bank से पैसा है वो transfer कर देता हूँ कुवेरा का download link आपको नीचे description में मिल जाएगा बड़ी simple और आसान है ठीक इसी तरीके से अगर आप share market में invest करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं personally use करता हूँ upstocks app वो app Hindi और English दोनों भाशाओं में available है और अगर आप नीचे दिये गए link के थ्रू वो app install करेंगे पसंद आया होगा और जरूर इस देश में कुछ न कुछ जाग रुकता बड़ी होगी इतना ही लेबर लॉट टीम का प्रयास है इसी तरह हमार साथ जुड़े रहिए हमेशा जाग रुक रहिए जै हिंद जै भारत